Manish Sisodia का तो जो होना था वो सबको दिखाई दे रहा है। इसके साथ साथ जो इनके नए सुपरस्टार जो इनसे भी ज़्यादा ईमानदार तथा कथित रूप से होते थे sanjay singh, वो भी गिरफ्त में आ गए हैं। Supreme Court को ऐसा लग गया कि टेक्निकली लीगली ये बेल के लिए इंटाइटल नहीं है। इसके पहले इनकी बेल हाई कोर्ट से दो बार खारिज हो चुकी है, दो बार क्या तीन बार खारिज हो चुकी है। इन्होंने पत्नी का भी बहाना लगा के लगाया था। Supreme Court ने यह कहा कि आप आठ महीने में ट्रायल नहीं पूरा होता तो आप फिर से आ जाइएगा। लेकिन ये चीज़ सामने दिखाई दे रही है कि इनकी जो इन्फ्लुएंस है, इनकी संलिप्तता, इनका इंटेलिजेंस, इनका कहीं ना कहीं रोल हर कोर्ट को दिखाई दे रहा है। इसीलिए कोर्ट ने इनको बेल देने से सीधा सीधा हर कोर्ट ने मना किया है। आप देखें तो ये तीसरे लेयर पर है।
दिल्ली सरकार के सबसे ज्यादा कट्टर ईमानदार कहे जाने वाले Manish Sisodia की आज बेल याचिका को Supreme Court ने खारिज कर दिया है और इसी के साथ 338 करोड़ रुपए की जो हेराफेरी है उसके बारे में भी Supreme Court की तरफ से जिक्र किया गया है। और इसी के साथ Supreme Court ने कहा है कि 8 महीनों के अंदर जो है वो ट्रायल पूरा किया जाए, उसके बाद जो है वो Manish Sisodia अपनी याचिका के लिए फिर एक बार कोर्ट आ सकते हैं। तो आपको क्या लग रहा है सर, एक तरफ ईडी पहले ही कह चुकी है कि aam aadmi party को आरोपी बनाया जाएगा, अब Manish Sisodia की बेल को खारिज कर देना, कितनी मुश्किलें aam aadmi party की और बढ़ने वाली हैं और क्या रुख रह सकता है आगे आने वाले समय में Supreme Court का, जिस तरीके से चीजें सामने आ रही हैं?
देखिए, Manish Sisodia का तो जो होना था वो सबको दिखाई दे रहा है। इसके साथ साथ जो इनके नए सुपरस्टार जो इनसे भी ज़्यादा ईमानदार तथा कथित रूप से होते थे sanjay singh, वो भी गिरफ्त में आ गए हैं। इसी मसले में आए हैं, इसी मामले में, इसी चक्कर में आए हैं और इन लोगों ने सबने मिलकर किया है। तो Supreme Court ने जो आज कहा है वो ऑर्डर अभी आएगा शाम को, तो हम सब डिटेल में देखेंगे क्या उसकी कंस्ट्रक्शन होगी। लेकिन ये दिखाई दे गया है कि जो कानून के सामने सभी लोग बराबर हैं, चाहे आप मंत्री हों या कुछ भी हों। Supreme Court को ऐसा लग गया कि टेक्निकली लीगली ये बेल के लिए इंटाइटल नहीं है। इसके पहले इनकी बेल हाई कोर्ट से दो बार खारिज हो चुकी है, दो बार क्या तीन बार खारिज हो चुकी है। इन्होंने पत्नी का भी बहाना लगा के लगाया था और उसके बाद ये Supreme Court आ गए कि बेल हमको दे दी जाए, हमारे साथ ईडी अत्याचार कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है। अब सब दूध का दूध पानी का पानी है। Supreme Court सर्वोच्च न्यायिक संस्था है जिसने इनका सारी बहस सुनकर ये ऑर्डर पास किया है। तो ये दिखाई दे रहा है कि ये कितनी बुरी तरह से ये लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और किस तरह से ईडी ने जो एविडेंस इकट्ठे किए हैं वो सब इनके पास आए हैं। अब Supreme Court ने चूंकि ये बहुत जोर लगा रहे थे तो Supreme Court ने ये कहा कि आप आठ महीने में ट्रायल नहीं पूरा होता तो आप फिर से आ जाइएगा। लेकिन ये चीज़ सामने दिखाई दे रही है कि इनकी जो इन्फ्लुएंस है, इनकी संलिप्तता, इनका इंटेलिजेंस, इनका कहीं ना कहीं रोल हर कोर्ट को दिखाई दे रहा है। इसीलिए कोर्ट ने इनको बेल देने से सीधा सीधा हर कोर्ट ने मना किया है। आप देखें तो ये तीसरे लेयर पर है। सबसे पहले ईडी की कोर्ट ने मना किया, डिटेल ऑर्डर आया, उसके बाद ये हाई कोर्ट गए, फिर ये Supreme Court आए हैं। तो वो चार्जशीट के बाद आए हैं, सारी चीज़ों को कोर्ट ने देखा है, जुडिशियल माइंड कोर्ट लगाती है, उसके बाद कहती है कि आपको बेल नहीं दिया जाएगा।
जो एक चीज़ दिखाई दे रही है, जो बहुत बेशर्मी है aap party के लिए, कि कोर्ट कह रही है कि आप मंत्री रहते हुए गवाहों को, फाइलों को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, वो aap party सिद्ध कर रही है। इनको अभी मंत्री पद से नहीं हटाया है, इनको जेल में भी मंत्रालय दिया हुआ है। तो अगर इनको बेल हो गई तो ये आ जाएंगे, मंत्री बन के जाकर बैठ जाएंगे और इस केस से संबंधित जितनी फाइलें हैं, जितने गवाह हैं, जितने भी सरकारी लोग गवाह बने हैं, जिनकी स्टेटमेंट ली गई है, जो डॉक्यूमेंट फाइलों से निकाली गई है, उस सबको ये ले लेंगे, अपने कब्जे में लेकर डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो चोर भी तुम और राजा भी तुम, यही इसी सिस्टम पे ये चल रहे हैं। और ये जो ऑर्डर आया है अभी, इसको देख के ये लग गया कि हमारी जो जुडिशरी है वो इंडिपेंडेंट है, सारी चीज़ों को, सारी मिसचीफ को, सारी बेईमानियों को समझती है और उसी को देख समझ के ही ये ऑर्डर किया गया है, इसलिए ये स्वागत के लायक कदम है।
सर, आप कह रहे हैं कि जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट तरीके से काम कर रही है, पर इसके बावजूद भी aam aadmi party जो है वो ये आरोप जरूर लगाती है कि अगर हमारे नेताओं की मुश्किलें बढ़ रही हैं, उन्हें अगर बेल नहीं मिल रही है और उनकी अगर गिरफ्तारी की गई है तो ये सब BJP दबाव बनाने के लिए कर रही है, चाहे फिर वो sanjay singh की गिरफ्तारी और उनकी याचिका खारिज होनी हो या फिर आज manish sisodia की।
देखिए, aam aadmi party जो मुद्दा होता है उसको भटकाने के लिए हमेशा अनर्गल बातें करती है, बकवास करती है, इधर उधर की बातें करती है। इसके पहले आपको ध्यान होगा कि सत्येंद्र जैन के यहाँ जब सर्च हुआ, अरेस्ट हुआ, तो बोला गया कि चूँकि ये पंजाब के हमारे स्टार कंपेनर हैं तो इसलिए इनको भटकाने के लिए किया जा रहा है, जबकि सच्चाई ये है कि सत्येंद्र जैन हवाला की शेल कंपनीज में इन्वॉल्व थे। इस बात को इन्होंने सामने नहीं लाकर बोला। उसके बाद संजय, जब manish sisodia पे सर्च शुरू हुआ, जब उन पर रेड हुई, तो ये कहते रहे कि कहीं कुछ नहीं मिला, हमें फंसाने की कोशिश की जा रही है, की, की जा रही है। लेकिन जब अप्रूवर आ गया, जब गवाह आ गया जिसने बोला कि इन्होंने सिम डिस्ट्रॉय किए हैं, मैंने मिलवाया है, मैं मिला हूँ, और उसके बाद ये भी एविडेंस आ गई कि इनका जो इन्वॉल्वमेंट है इस केस में, हार्ड डिस्क को फॉर्मेट किया है, पॉलिसी चेंज की है, वो सब जब सामने आ गया तो ये राग इन्होंने दूसरा आलापना शुरू किया कि जो sisodia साहब हैं ये बच्चों के बहुत प्यारे हैं, इन्होंने शिक्षा में आमूल चूल बहुत परिवर्तन कर दिए हैं और दिल्ली की शिक्षा इतनी अच्छी नीति बना दी है कि दिल्ली शिक्षा में सबसे आगे आ गया है। विश्व में इन्होंने पेड News भी छपवाई जाकर कि विश्व में इनकी प्रशंसा हो रही है। और फिर न्यूयॉर्क टाइम्स में छपने के बाद ये खूब उछल कूद इन्होंने की कि देखो हम, हमारे मंत्री को, हमारे जो शिक्षा में सुधार कर रहे थे उनको फंसाया जा रहा है। लेकिन सच्ची बात इन्होंने ये नहीं बताई कि इनके मंत्री ने दलाली खाई है, दलालों के साथ बैठे हैं, इनके घर पे लोकेशन आई है सिम की जहाँ से इन्होंने डिस्ट्रॉय किए हैं, और एक दो नहीं सौ सवा सौ सिम इन्होंने डिस्ट्रॉय किए हैं, मोबाइल हैंडसेट डिस्ट्रॉय किए हैं, हार्ड डिस्क को फॉर्मेट किया है। तो वो सब फॉरेंसिक एविडेंस आ गया है, उसको बताने की बजाय ये दाएं बाएं की बातें कर रहे हैं, बकवास कर रहे हैं। जब इनके तीसरे तथाकथित ईमानदार सज्जन पकड़े गए हैं जो राज्यसभा के सांसद भी थे, तो इन्होंने कहना शुरू किया कि इनके नोटिस से ईडी क्या नोटिस देगी, इन्होंने नोटिस दिया तो ईडी डर गई। लेकिन सच्चाई ये है कि इनका इनका रिमांड भी हुआ है और वो जेल में हैं। अब तीनों मंत्री जेल में हैं। ये दिखाई दे गया कि उनका जो एक ख़ास पीएस था, जिसको वो अपना पीएस कहते थे, वो पीएस एक शराब की कंपनी में जाकर पार्टनर बन गया और करोड़ों का बेनिफिट ले लिया। तो ये क्यों नहीं बता रहे कि ये क्या हुआ, हमसे गलती हुई, हमने दलाली खाया है, हम वापस कर देंगे या क्या कर देंगे? इन चीज़ों को बताना चाहिए। ये जो तथाकथित रूप से साफ और स्वच्छ राजनीति करने आए थे, ये लोग सबसे गंदे निकले। दिल्ली की जनता को निरंतर मूर्ख बनाया और सरकारी पैसे को लूटा है, सरकारी एक्साइज को लूटा है, सरकारी पैसे में जीएसटी में ढील देकर पॉलिसी को चेंज करके इन्होंने ठेकेदार से किकबैक लिया है और जो ठेकेदार पंजाब का लाए थे ये, उससे पंजाब में भी पैसा लिया होगा, ये तो दिखाई दे रहा है, ये कॉमन सेंस की बात है। तो ये तो इनको साफ साफ बताना चाहिए, वो बताने की बजाय वो इधर उधर की बातें कर रहे हैं। लेकिन न्यायालय के सामने सबकी पोल खुल जाती है, जो एविडेंस आई है, जो रिकॉर्ड आया है, उसको देखते हुए न्यायालय ने ये ऑर्डर दिया है और इनकी बेल रिजेक्ट की गई है। तो ये देखने की बात है। अब जो भी कहें, aam aadmi party तो अक्सर कहती है कि ईडी या सेंट्रल एजेंसीज़ को मिसयूज़ किया जा रहा है, इन्फ्लुएंस किया जा रहा है। अब तो ये भी कह देगी कि Supreme Court को भी मिसयूज़ किया जा रहा है, इन्फ्लुएंस किया जा रहा है। तो ये तो अनर्गल बातें करने में माहिर हैं, इनको बिना सिर पैर की बात करने की आदत है।
सर ये भी है ना कि आज सुनवाई के दौरान जो जितने भी बयान और जो दलीलें ईडी की तरफ से दी गई हैं, एक तरफ पार्टी को आरोपी बनाने की बात जो है वो ईडी ने फिर से की है और इसी के साथ 338 करोड़ रुपए का मनी ट्रेल के पुख्ता सबूत जो है वो भी कहीं ना कहीं ईडी को मिले हैं। इसीलिए तो Supreme Court ने इतना बड़ा जो है वो बयान दिया, बात कही है Supreme Court ने। तो जो 338 करोड़ रुपए का मामला निकल कर आ रहा है, मनी ट्रेल की बात आ रही है, इस पर क्या कहें?
देखिए, मनी ट्रेल तो ट्रेल कर लिया है तो पकड़ा गया। शेल कंपनीज के थ्रू इन्होंने किकबैक लिया, पैसे को घुमाया और जाकर ये पैसा इनके पास पहुंचा। तो Supreme Court ने जो कहा है कि aam aadmi party के रोल को भी आप देख सकते हैं और ईडी की ओर से बोला गया है कि हम aam aadmi party को ही पार्टी बनाएंगे, एक्यूज़ बनाएंगे। तो ये दिखाई दे रहा है कि कितने गहरे तक aam aadmi party के लोग, नेता और जो कैडर के लोग हैं, जो तथाकथित रूप से समाज का सुधार करने आए थे, दिल्ली में स्वच्छ राजनीति करने आए थे, वो कितनी बुरी तरह से शराब की दलाली में इन्वॉल्व हैं और हज़ारों करोड़ों का वारा न्यारा किया गया है। 338 करोड़ तो जो ट्रेल में दिखाई दे रहा है बैंक अकाउंट्स में पिछले एक साल के, डेढ़ साल के ट्रेल के बाद, बाकी जो कैश में गायब किया गया है, जो दूसरी कंपनीज में लिया गया है, जो हो सकता है दिखाई दे ना दे, ये कोई नहीं जानता, लेकिन ये सबको पता चल गया है कि ये दलाली इन्होंने खाई है। और इसका सबसे बड़ा पैरामीटर जो मैं हमेशा देखता हूँ कि वो इन्होंने जो प्राइवेट वेंडिंग आउटलेट्स अचानक बहुत सारे दिल्ली में खुल गए थे, वन प्लस वन की स्कीम थी, उसको इन्होंने जैसे ही शोर मचा, जैसे ही सीबीआई ने इंक्वायरी शुरू की तो उसको उन्होंने बंद कर दिया, पॉलिसी को वापस ले ली। इसका मतलब चोर की दाढ़ी में तिनका है और ये लोग बुरी तरह से कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है, इसलिए इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी भी चाहिए।